हेलो फ्रेंज नमस्ते आप सबका स्वागे थे मेरी चानल में दिपिंक शेफ कुछ आज हम बनाएंगे मटन खिच्णा इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक कूकर में थोड़ा साथ तेल गरम करें अब इसमें दो लंबे-लंबे कटे हुए प्यास को अच्छे से बुन ले अब इसमें जितने भी खड़े मसाले हैं जैसे की जीरा, तालचीनी, हरी लाइची, मोटी लाइची, क्लोव्स इन सबको प्यास के साथ अच्छे से बुन ले अब इसमें दो बड़े चमबच जिंजर और गार्लिक की पेस डालते हैं अब इसमें जितने भी पाउडर मसाला होते हैं जैसे की हल्दी, जीरा, धन्या पाउडर और थोड़ा सा मीट मसाला डालते हैं अब इसमें एक कर्टोरी दही डालना है और इसको अच्छे से भुन लेना है तब तक भुनना है जब तक मसाले में से तेल अलगना हो जाएं अब इसमें थोड़ी सी कर्सूरी में दिए जब ये मसाला अच्छे से भुन जाए तो इसमें मैरिनेट किया हुआ मटन डालते हैं यहां पर मैंने 700 ग्राम मटन लिया है जिसको मैंने नीम्बू और नमक लगा कर दो घंटे के लिए मैरिनेट किया था अब हम मटन को 5-10 मिनट तक तेज आँच पर पकाएंगे अब इसमें थोड़ा चा पानी डालेंगे और कोकर का ढखन लगाखर एक सीटी देंगे और उसके बाद 15 मिनट तक इसको धीमी आँच पर बंद कोकर में ही पकाएंगे अब जब तक हमारा मटन पक रहा है तब तक हम एक और कोकर में दाल और अपने चावल को पका लेंगे इसमें मैंने तीन चथाई कप चावल ये हैं आधा कप चने की दाल एक चथाई कप मूंग दाल पौना कप उड़ दाल पौना कप दूर दाल अब इसमें दाल से डबल पानी डालेंगे एक छोड़ा चमच हर्दी और नमक स्वाध अनुसार डालेंगे अब कुकर का धकन लगाकर इसको एक सीटी दें उसके बाद 10 या 15 मिनिट के लिए इसको धीमी आज पर पका लें जब मटन और दाल दोनों पक जाएं तो इनको एक कुकर में डालें और अच्छे से मिला लें अच्छे से मिलाने के बाद अब कुकर का धकन लगाएं और इसको एक और सीटी दिलाएं करके सीठी निकल जाए तो इससे फ्राइड अनियन्स के साथ गानिश करें और सर्फ करें